Tere Ishq Mein Ghayal का आज हम लोगों ने देखा दूसरा एपिसोड और मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि मैं वैम्पायर डायरीज के दो चार चार सीजन में पूरे देख चुका तो मुझे पता है कि भाई स्टोरी कहाँ से कहाँ जाएगी और क्या क्या चल रहा है। लेकिन मुझे अंदर से पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि स्टोरी बहुत ज़्यादा तेज़ी से चल रही है। जो चीज़ हमें वो उसमें तीसरे चौथे एपिसोड में देखने को मिलती थी वो चीज़ यहाँ पे दूसरे एपिसोड में देखने को मिल रही है और काफ़ी चीज़ें बहुत ही तेज़ी से रिवील की जा रही है। जैसे कि भाई भेड़िए हैं, भेड़िए क्या कर सकते हैं, वो याददाश्त मिटा सकते हैं। उसके बाद भेड़िए चाहें तो भेड़िए क्या करते हैं, वो मतलब एक कोई तुलसी का पौधा टाइप का होता है, उसको अगर खिला दे तो वो उससे मर भी सकते हैं। उसके बाद भेड़िए के अंदर क्या होता है, भेड़िए के अंदर एक मतलब एक ऐसी भी चीज़ है कि अगर मतलब जब सूर्य ग्रहण होगा तो उनकी बॉडी अलग से चमकेगी, वो अलग से नजर आएंगे। तो ये सारी चीजें ना मतलब उसमें तीसरे एपिसोड तक मतलब उसमें समझ में आई थी कि ये सी-, ये सब चीजें भी होती है। लेकिन जिस तरीके से एपिसोड हमें, अ, Tere Ishq Mein Ghayal में दिखाया जा रहा है वो बहुत ज्यादा तेजी से दिखाए जा रहे हैं। थोड़ा सा ना कैरेक्टर डेवलपमेंट में टाइम नहीं दे रहे, जो मुझे लगता है बहुत बड़ा फॉल्ट है। क्योंकि सच बताओ वैम्पायर डायरीज बहुत अच्छा, बहुत ज्यादा अच्छा शो था, टीवी शो, लेकिन यहाँ पे ये मात खा रहा है जो कैरेक्टर डेवलपमेंट लोग नहीं कर रहे हैं। तो एपिसोड की बात करें तो एपिसोड की स्टार्टिंग होती है कि जहां पर हमारे कल एंडिंग देखने को मिली कि Veer और जो हमारे क्या कहते हैं, आ, क्या नाम है उनका, Armaan, उनके बीच में लड़ाई हो रही होती है। और लड़ाई इसलिए होती है कि भैया एक बंदा जो है Veer, वो कहता है कि भाई ये Isha है, ठीक है, Isha को मैं प्यार करता हूँ, Isha मेरी है, क्योंकि जो 100 साल पहले थी वो काव्या थी, काव्या को Armaan ने छीन लिया था Veer से, तो Veer बोलता है अब मैं Isha को तुमसे छीनूंगा। इस बारे में लेकर उनके बीच में लड़ाई हो रही होती है। लड़ाई इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि ये लोग भाई घर के बाहर चले जाते हैं। और घर के अंदर क्या होता है, घर के अंदर काव्या की एक फोटो फ्रेम लगी होती है, उसमें आग लग जाती है अचानक। कहाँ से लगी, कैसे लगी, कुछ नहीं पता, लेकिन उसमें आग लग जाती है और वो खराब हो जाती है। अब हमें ये देखने को मिलता है कि भाई साहब जो Isha है उसके घर में महक है और क्या कहते हैं जो चेरी है, और वो लोग क्या कर रहे हैं, वो लोग खेल रहे हैं गेम, ठीक है, ट्रूथ एंड डेयर का, ऐसे घुमा घुमो के कैंडल, जिसके ऊपर आएगा वो क्या चूज करेगा, ट्रूथ या डेयर। अब यहाँ पर क्या होता है, चेरी को पॉपकॉर्न खाने का मन करता है, तो वो बोलती है कि भाई जाओ और क्या कहते हैं महक तुम लेकर आओ। अब महक क्या है, महक वही लड़की है जिसके पास अजीब सी मैजिकल पावर्स है, और उन मैजिकल पावर्स का एक प्रॉपर कुछ नाम भी है, वो नाम में से मुझे याद नहीं वो नाम क्या था, वो एक प्रॉपर पावर भी, वो मैजिकल पावर का एक नाम भी है। तो वो क्या करती है, वो ऊपर जाती है किचन में जाके पॉपकॉर्न लेकर आती है, और पॉपकॉर्न लेते टाइम ना उसको ऐसा लगता है कि मतलब उसके अंदर कुछ पावर्स हैं, और वो क्या करती है, वो कंसंट्रेट करती है कैंडल्स पे, तो कैंडल्स जल जाती हैं।
अब वो एक कैंडल देखती है जल गई, तो फिर वो फोकस करती है वहां पे जितनी भी कैंडल्स होती हैं उन सबको जलाने दी है। और जलाने के बाद क्या कहते हैं, वो कहती है क्या ये सब मैं कर रही हूँ, क्या ये सब मेरे द्वारा हो रहा है, ये सब मैं सच में कर रही हूँ? लेकिन जब वो देखती कि भाई एक नहीं दो नहीं जितनी भी वहाँ पे कैंडल्स रखी थी वो सारी की सारी उसने जला दी, तो शांत हो जाती है। लेकिन एक कंफ्यूजन होती कि क्या मेरे अंदर ये पावर है सच में, क्या वो सच में मेरे अंदर है? और वो बोलते कि मुझे इस सब के बारे में शायद नानी से बात बात करनी पड़ेगी, क्योंकि उसकी नानी को पता होगा इस पावर के बारे में क्या है क्या नहीं। अब इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि भाई वो नीचे आई, नीचे भी उसके दिमाग में यही चल रहा है कि भाई क्या होगा, क्या करना है, क्या होगा, क्या करना है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। और वो कैंडल लेके वो रोटेट कर रही होती है चेरी। अब वहां पे जब चेरी वो रोटेट कर रही होती है कैंडल, तो वो उस समय महक के दिमाग में चल रहा होता है कि मैं ना इसको लाइट कर देती हूँ, इसको मैं जला कर देखूंगी दोबारा, ठीक है, और जला कर देखूंगी तो शायद जल जाए। लेकिन तभी क्या होता है, वो घुमाती है चेरी कैंडल और वो कैंडल आ जाती है क्या कहते हैं ईशा के ऊपर। तो ईशा से पूछती है चेरी ट्रुथ या डेयर। अब डेयर बोल के ईशा को दे दिया जाता है, क्या कहते हैं कि भाई तुम्हें एक मिनी मिनी ड्रेस है, शॉर्ट ड्रेस है, तुम इसको पहन कर आओ। ईशा पहले बहुत ज़्यादा आनाकानी करती है कि भाई मैं नहीं पहनती, मैं नहीं पहन सकती, सीधी सी बात है, ठीक है। लेकिन चेरी ने बोला कि डेयर लिया ही क्यों, और फिर मजबूरी में जाके ईशा को वो ड्रेस पहननी पड़ी। अब यहाँ पर क्या हुआ, ड्रेस वगैरह पहनी वो सब चीजें ठीक थी, लेकिन यहाँ पर जो चीजें देखने को मिली कि ईशा को शॉर्ट ड्रेसेस पहनना पसंद नहीं, वो same to same cheese the vampire diaries में भी थी कि जो वहाँ की जो लीड एक्ट्रेस थी, जो लीड कैरेक्टर थी फीमेल, उसको भी ड्रेस पहनना बिल्कुल पसंद नहीं था, शॉर्ट ड्रेसेस, तो सेम चीजें थी। अब दूसरी साइड क्या होता है, वीर और Armaan ना जंगल में बहुत तेजी से भाग रहे थे, क्योंकि इनके पास सुपर स्पीड की भी पावर है, बहुत तेजी से भागते हैं। तो यहाँ पर वो बहुत तेजी से भागते हुए हमें नजर आ रहे होते हैं, भाई एक दूसरे से रेस लगा रहे होते हैं कि कौन सबसे पहले ईशा के घर पहुंचेगा, क्योंकि वीर क्या है वो ईशा से मिलने की कोशिश कर रहा होता है और Armaan उसको रोकने की कोशिश कर रहा होता है। और ये जो पूरा सेगमेंट था ना रेस वाला, ये सच में रियलिस्टिक लग रहा था बहुत ज्यादा, मतलब ये चीज देख के अच्छी लगी और रियलिस्टिक लगी। और इसका जो वीएफएक्स था और इसकी जो मतलब एडिटिंग थी वो बहुत ज्यादा बेहतरीन थी, सीरियसली बहुत ज्यादा बेहतरीन थी। इसके बारे में देखने को मिलता है कि भाई वीर और Armaan दोनों गेट पे पहुंच चुके हैं। वीर ने क्या किया, बेल दबा दी, पहले एक बार बेल दबाई, फिर दो तीन बार और बेल दबा दी। अब यहाँ पे क्या, यहाँ पे Armaan वीर को रोक रहा होता है कि भाई तू बेल मत बजा, उसको हटाने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वो नहीं हटा पाता। और तभी क्या होता है, तभी ईशा आती है और गेट खोलती है, और गेट खोलते हमें ये देखने को मिलता है कि जो Armaan है, ठीक है, वो सामने खड़ा है। लेकिन जब Armaan सामने देखता है वीर को, तो वीर वहां पे नहीं होता, वीर उसी टाइम वहां से चला जाता है। Armaan के अं-, मतलब गेट खोलते ही, सॉरी ईशा के गेट खोलते ही Armaan और ईशा का बहुत ही बेहतरीन आई कांटेक्ट हमें दिखाया गया। और इस आई कांटेक्ट में साफ साफ ये चीज देखने को मिल रही थी कि क्या कहते हैं, दोनों के बीच में कोई कनेक्शन बन चुका है। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद भाई अंदर जाते हैं, तभी चेरी आके बोलती है आ वो आ गया Armaan, ये मुझे कितना अच्छा लगता है ये वो। और Armaan को बोलती है डेट पे चले क्या हम लोग, डायरेक्टली बिना कोई बात घुमाए फिरे। Armaan सीधे बोलता है कि नहीं मेरा दिल भाई तुम्हारे दोस्त के ऊपर आ चुका है, तो नहीं सॉरी ऐसा नहीं हो सकता। और चेरी वहाँ से रोते हुए वहाँ से चली जाती है, उनकी जो पार्टी वार्टी हो रही थी गेम नाइट उसको छोड़ के। अब यहाँ पे महक बोलती है, सॉरी यहाँ पे Isha बोलती है कि इसको बहुत बुरा लगा होगा, मुझे इसको संभालने दो, मुझे जाने दो। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, महक बोलती है तू रहने दे, वो संभल जाएगी अपने आप, उसको छोड़ दे, उसको मतलब ध्यान मत दे, ठीक है। अब यहाँ पे महक भी फिर चली जाती है और Isha और Armaan अकेले होते हैं। तो वो उसी टाइम क्या होता है कि Isha की जो मतलब मासी होती है वो भी आ जाती है और मासी को Armaan से मिलाया जाता है और थोड़ी बहुत बातें उनके बीच में होती है। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद हमें ये चीज़ देखने को मिलती है कि भाई साहब जो हमारी चेरी है वो एक सुनसान जाके मतलब इलाके में बैठी हुई है और वहाँ पे Veer उसकी आवाज़ सुन लेता है कि वो रो रही है, क्योंकि इनके पास सुपर हियरिंग की भी पावर है, बहुत दूर तक की इनको आवाज़ सुनाई दी जाती है। वहाँ पे जाता है, उनसे बात बात करता है। तो यहाँ पे ना डायरेक्टली चेरी ना मतलब Veer के प्यार में या Veer की जो बात है उसमें फंस जाती है, ठीक है। लेकिन वैम्पायर डायरीज में हमें ये देखने को मिला था कि जो वैम्पायर डायरीज में जो मेन लीड एक्टर और एक्टर वो होते हैं, एक्टर ऑफ वैम्पायर्स, उस उनके अंदर एक पावर होती है कि वो आंखों से हिप्नोटाइज कर लेते हैं। लेकिन ये पावर हमें यहाँ पे नहीं देखने को मिली, फ्यूचर में शायद देखने को मिले, लेकिन फिलहाल नहीं देखने को मिली। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद हमें देखने को मिलता है कि भाई साहब Veer जो है वहां से आ जाता है एकदम से अचानक से, और वहां से गायब होके क्या करता है, वो आता है Isha के घर के पास और Isha सो रही होती है। Isha के सपनों में वो ये दिखाता है कि भाई देखो Isha, ये बात है वो बात है, मतलब एक हिंट सा देता है कि Isha को Veer से प्यार है, ना कि Armaan से। उसके सपनों में आता है, उसकी कमर पकड़ लेता है पीछे से और फिर एकदम से गायब हो जाता है, लेकिन धुंध इतनी ज्यादा होती है कि उसकी मतलब परछाई देखने को मिलती है, इसके अलावा कुछ भी देखने को नहीं मिलता। ये सीधी सी चीज हमें देखने को मिली। उठ के Isha काफी ज्यादा घबरा जाती है कि आखिर ये हुआ क्या, क्यों हुआ, इसका कुछ मतलब समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। और ये सीन भी बिल्कुल डिट्टो वैम्पायर डायरीज के सीजन 1 से उठाया गया है, सिंपल सी बात। इसके बाद हमें एक और चीज देखने को मिलती है। अब वो चीज ये है कि भाई साहब जो सुबह होती है अगले दिन, अगले दिन सुबह क्या करती हैं कि जो Isha होती है वो फटाफट पहुंच जाती है उसको देखने, सारा को, वही जो लड़की उसके भाई की गर्लफ्रेंड थी, उसको जहाँ पे काट दिया था कल के एपिसोड में, उसको उससे मिलने चली जाती है वहां पर। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर भी एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि वो वहां पर पहुंचती है, उससे पहले क्या होता है कि ये बात ना किसी ना किसी तरीके से इनडायरेक्टली Armaan को पता चल जाता है। वो मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आता कि सीन क्या था, वो उसको पता नहीं कहाँ से पता चलती है। तो वो उस सीन को सुन के ना काफ़ी ज़्यादा मतलब ये हो जाता है कि मतलब ये पक्का वीर ने ही किया होगा, पक्का कुछ ना कुछ बात होगी, फटाफट जाके मुझे मतलब इस चीज़ को कंट्रोल में करना पड़ेगा। तो वो वहाँ से क्या करता है, वो वहाँ से पहुँच जाता है अपने घर और अपने घर जाके बोलता है कि वीर कहाँ हो, तो वीर वीर वो चिल्लाता है, बोलता है कि वीर तुमने ही किया था क्या, सॉरी घर नहीं, आ, जंगल में जहां पर उसको मारा गया था, जो पुराना वाला जो था वैम्पायर उसको मारा गया था, वो वहीं पर ही पहुंच जाता है तेज, और वहां पे बोलता है कि देखो भाई क्या बात है, अभी यहाँ पे एक हमारे में से बिरादरी का एक बंदा मरा था, तुम क्या मतलब उसी की जगह करना चाहते हो? तो बोलता है कि वो कमजोर था, वो बिल्कुल तुम भी वैसे कमजोर है, मैं तो इंसानों का खून पीता हूँ, मेरे अंदर बहुत पावर है, मैं ठीक है, ये सब बातें हैं। तो वो यहाँ पे भी इनडायरेक्टली बोलते हैं कि देखो Armaan अगर तुम्हें डर लग रहा है ना, तुम जाके उसकी याददाश्त मिटा दो। लेकिन यहाँ पे फिर वो एक कमेंट करता है कि यार तुम कैसे मिटाओगे, तुम तो इंसानों को खून ही नहीं पीते, तुम्हारे अंदर ये पावर ही नहीं होगी, अब क्या होगा। बस फिर क्या है, फिर हमें ये देखने को मिलता है कि भाई साहब कि जो क्या नाम है इनका, वीर है, वो फटाफट भागते हैं हॉस्पिटल की साइड। और हॉस्पिटल में हमें ये देखने को मिलता है कि जो हमारे Armaan भाई हैं, ठीक है, वो विहान जो Isha की, Isha का भाई है वो, और Isha को एक जगह पर बैठा हुआ देख लेता है, जो बाहर होती है जगह बैठने की सिटिंग पॉइंट, सिटिंग अरेंजमेंट, वहां पर बैठा हुआ देख लेता है और वहां पर उसको देखने का बड़ी शांति से आसानी से वहां से निकलने की कोशिश करता है। अब यहाँ पे क्या होता है, वो बिल्कुल Isha के पीछे से निकलता है और पहुंच जाता है सारा के यहाँ पर। और सारा के यहाँ मतलब रूम में पहुंचने के बाद वो क्या करता है, सारा को अपनी आंखों से, मतलब भाई ऐसा एपिसोड में आंखों से एक रेज फेंक रहा है जिससे ना उसने सारा की सारी मेमोरीज को मतलब क्या कहते हैं पूरी तरीके से मिटा दिया, ठीक है। प्लस उसने मेमोरीज कैसे देखी, ऐसे माथे पे उंगली लगा के, बहुत गंदा वीएफएक्स था, बहुत गंदी एडिटिंग थी, क्योंकि वैम्पायर डायरीज में क्या होता था भाई, वहां पे अगर ऐसा कुछ होता था तो उनकी जो आंखों की जो प्यूपिल होती है, ब्लैक एरिया, वो बड़ा और छोटा होता था और दोनों का होता था, जिसको हिप्नोटाइज कर रहे हैं वो भी, और जो हिप्नोटाइज कर रहा है मतलब वैम्पायर वो भी, दोनों की होता है। लेकिन यहाँ पे जैसे रेज दिखा रहे हैं कि भाई सैटेलाइट की रेज जाके उसकी आंखों में जब उसकी याददाश्त मिट गई, ये खराब था। तभी क्या होता है, तभी वहां पर जो होती है पुलिस वाली आंटी वो पहुंच जाती है, वो चेरी की मम्मी होती हैं, और वो पूछे कि तुमने क्या देखा था, तो वो बंदा, सॉरी वो जो सारा होती है वो बोलती है मैंने देखा था उसे, मैंने देखा था उसे। और उसकी जो मतलब पुलिस वाले वो बोलते किसको देखा, किसको देखा, बताओ बताओ। वो बोलती है हाँ वो एक जंगली जानवर था, उसने मुझे मारा था, ठीक है। अब इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद हमें ये देखने को मिला कि आ, जो ईशा है वो वहीं पर ही बैठे होते अपने भाई के साथ, ठीक है। लेकिन जो हमारा Armaan है वो वहां से तो निकल गया, पुलिस की नज़रों में आ गया था, भाई तुम यहाँ पे क्या करो, तो उससे बचते बचाते बोल दिया मैं तुझसे मिलने आया था, बस वहां से निकल गया। अब वहां से निकलने के बाद क्या हुआ कि वो ना ईशा की नज़रों में आ रहा था, क्योंकि भाई वो निकला तो सुपर स्पीड से था, लेकिन जब वापस आ रहा था बाहर हॉस्पिटल से निकलने के लिए तब वो बड़े आराम से निकल रहा था, सिंपल सी बात। अब यहाँ पे ये चीज़ थी, तो इसके बाद क्या हमें देखने को मिला कि भाई ईशा उसके भाई दोनों ने देख लिया कि भाई Armaan यहाँ पे, लेकिन Armaan रुका नहीं, वो सीधे निकल गया। इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि ईशा जो है वो Veer और या फिर ये को क्या Armaan के घर में जाती है और Armaan से मिलने की कोशिश करती है, लेकिन वहां पे Veer क्या होता है, Veer उसको देख रहा होता है, एक बहुत ही ना मतलब डरावना सा सीक्वेंस देखने को मिलता है। ईशा घर के अंदर घुसती है, गेट की मतलब जो घंटी होती है वो बेल होती है और रस्सी होती है, उसको ऐसे ऐसे पकड़ो तो खुलता है, मतलब बचती है। डिट्टो चीज वैम्पायर डायरीज में भी होती है कि जो वहां पे जो लीड एक्टर होते हैं उनके भी भाई जो घर के वो होते हैं उनके भी घंटा लगा होता है। तो सेम चीज यहाँ पे देखने को मिली। और यहाँ पे क्या होता है, जो वहाँ पे जो आए आती हैं वहाँ पे जो आंटी कौन है वो मैं भी मुझे नहीं पता, मैं क्या कहूँ उनका, तो वो बोलते कि तुम, तो इसको देख के ईशा बोलती कि आप मुझे जानती हैं, तो बोलती कि नहीं नहीं मैं नहीं जानती, तो मैं ठीक है, तो मतलब वो बात वहीं पे एंड करके वो चली जाती है और ईशा को अंदर भेज देती है। अब ईशा के अंदर आने के बाद हमें ये देखने को मिलता है कि जो Veer है वो लगातार आयशा, ईशा के ऊपर नजर बना के रखे हुए है, लेकिन जो आर्य Armaan है सॉरी, वो नजर नहीं, वो कानों को खड़े करके सुन रहा है कि Armaan क्या करने, सॉरी Veer क्या करने की कोशिश कर रहा है, Veer क्या बोलने की कोशिश कर रहा है, क्या बताने की कोशिश कर रहा है ईशा को। और फिर क्या होता है, Veer एकदम से आता है उसके पीछे और पकड़ लेता है, ठीक है। और फिर क्या वो ना ईशा की गर्दन पर ना बहुत ज्यादा मतलब नजर कर रहा था कि बस मौका मिल जाए मैं खून चूस लूंगा इसका। वो लगातार वो इसी चीज पे फोकस कर रहा होता है, सिंपल सी बात। तो यहाँ पे क्या होता है, फिर यहाँ पे देखने को मिलता है कि Veer पीछे से आ जाता है, तो उसको ईशा देख के ना संभल जाता है, आ, मतलब समझ आती है उसको ईशा को कि भाई देखो कोई खड़ा है। और फिर बता, Veer बताता है कि मैं उसका भाई हूँ, या ऐसी ऐसी बात है। और फिर वो बातों में ऐसे घुमा देता है कि भाई देखो जो तुम हो वो तुम इसका Armaan का पहला प्यार नहीं हो, ठीक है, उसका पहला प्यार काव्या थी और उसने पका हुआ है कि मेरा प्यार सिर्फ एक ही बार होगा और एक ही बार रहेगा, प्यार बार बार बदलता नहीं है, प्यार सिर्फ एक ही बार होता है। तो तुम इसका पहला प्यार हो या फिर उस प्यार को बुलाने का जरिया हो, ये चीज बोल के ईशा के दिमाग में बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क खड़ा कर देता है। अब यहाँ पे क्या होता है, ईशा फिर आ, ईशा को Veer एक मतलब इस बात का प्रूफ भी दिखा देता है कि मतलब वो ये बोलता है कि भाई जो तुम दोनों हो ठीक है, ठीक हो, लेकिन मुझे अब समझ में आ रहा है कि Armaan ने तुम्हें क्यों चूज किया कि भाई तुम इतने अच्छे हो, मतलब तुम्हारे बीच में ऐसा क्यों हो रहा है और मतलब क्या कहते हैं इतनी अच्छी क्यों हो तुम, उसे क्यों पसंद आ गई, क्यों वो अपने पहले प्यार को बुलाना चाहता तुम्हारे सहारे। तो पता चलता है कि भाई साहब वो Isha को आगे ले जाकर वो सीरियस से दिखाता है कि भाई ये देखो ये है काव्या, और काव्या की जो फोटो थोड़ी बहुत जली हुई होती है वो बताता है कि ये है काव्या, लेकिन Isha को लगता है कि भाई शायद जो है वो उसी के तरीके हैं। और ये भी बोलता है Veer कि देखो कल अचानक हम दोनों मतलब यहीं पर ही थे और अचानक से क्या हुआ कि जो मतलब ये जो फोटो थी वो अचानक से इसमें आग लग गई और पूरी की पूरी ना ये फोटो जल गई। तो यहाँ पर ना वो मतलब बात इसी तरीके से घुमा रहा था कि भाई देखो ये जो तुम हो, तुम बस उसका पहला प्यार भुला, बुझा, क्या कहते हैं, भुलाने का सहारा हो और कुछ नहीं, तुम्हारा उसका और कोई मतलब मतलब नहीं है, तुम बस एक इतना प्यारा वो पहला प्यार भुलाने का जरिया हो बस। तभी Armaan वहां पर आ जाता है और Armaan से वो कुछ पूछती Isha, उससे पहले Armaan कहता है कि तुम घर जाओ सीधे, और वो उसको घर भेज देता है। अब यहाँ पे क्या होता है, इन दोनों के बीच में ना कन्वर्सेशन होती है कि भाई तुम क्या करना चाहते हो, हाँ क्या ये मतलब क्या करना चाह रहे हो भैया, ये ऐसी कन्वर्सेशन होती है कि भाई बस तो तुमने क्या उसको काम करनी होगा, उसको कोई मतलब नहीं होगा, सब चीज़ें ऐसी हैं वैसी हैं। ये पूरी कन्वर्सेशन के बीच में कुछ इतनी खास नहीं थी। लेकिन इसके बाद क्या होता है, इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि Isha जो है वो बहुत ही ज़्यादा रो रही है अपने कमरे में, क्योंकि जो Armaan ने बताया था वो काफ़ी ज़्यादा शॉक, सॉरी Veer ने बताया था वो काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग था उसके लिए कि Armaan का तुम पहला प्यार नहीं हो, वो तुम्हें बस यूज़ कर रहा है, तुम ये हो तुम वो हो। तो वो सब चीज़ें ना काफ़ी ज़्यादा उसके लिए शॉकिंग थी Isha के लिए, वो बहुत ज़्यादा रो रही थी। तभी उसकी मौसी आकर उसको समझाती कि देखो यार इतनी जल्दी जीवन में हार नहीं माननी चाहिए, हमेशा एक बात को समझो, अच्छे दूसरे बंदे का भी पहलू समझो, फिर उसके बाद तुम डिसाइड करो कि क्या चीज़ है क्या नहीं, सिंपल सी बात। और फिर क्या करती, फिर वो मतलब बात समझाई रही होती है, लेकिन तभी क्या होता है, हमें दूसरी साइड ये देखने को मिलता है कि Armaan जो उसकी दोस्त है मतलब महक, उससे वो, वो मांगता है फ़ोन नंबर Isha का कि भाई फ़ोन नंबर दो तुम Isha का, मैं उससे बात करूं और मैं देखता हूं कि मतलब क्या बात हुई है। तो जब वो महक से फ़ोन ले रहा था, तो महक का ना हाथ Armaan के हाथ से टच कर जाता है, तो महक को बड़ा अजीब सा फील होता है कि मतलब ये क्या है क्या नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्या चीज़ है कुछ समझ में नहीं आ रही, ये चीज़ चल रही होती है। अब यहाँ पर क्या हुआ, इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि भाई Armaan फ़ोन करता है Isha को, फ़ोन उठाती है उसकी मासी और फिर वो बोलते हैं कि Isha से बात हो सकती है। Isha बात बात करती है, वो बोलती है कि देखो आज सूर्य ग्रहण है, ठीक है, आज सूर्य ग्रहण देखने के लिए हम लोग हम सब यहाँ पे इकट्ठा होते हैं, तो तुम भी वहां पर आना, सिंपल सी बात।
अब यहाँ पर क्या होता है, सूर्य ग्रहण आज होने वाला है, ठीक है, और सूर्य ग्रहण को लेकर इनके बीच में एक ऐसी बात है कि भाई साहब जो सूर्य ग्रहण में जाएगा भेड़िया इंसानी रूप में, उसकी बॉडी इतनी ज्यादा चमकेगी कि वो आसानी से अपने रूप को बता देगा कि भाई मैं भेड़िया हूँ। ये चीज देखने को मिलेगी। तो ये सिंपल सी बात है, इस सेम सी चीज देखने को मिली। अब इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि क्या कहते हैं, वो बोलता है कि कोई नहीं मैं जाऊंगा, मैं चाहे कुछ हो, मैं प्यार हो मैं देख लूंगा। वो वहां पे पहुंच जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ना Armaan Isha के साथ बहुत ज्यादा रोमांटिक होता है, उसको हग वग करता है और वो किसी ना किसी तरीके से सोचता है कि मतलब जो चीजें हैं उसको ठीक करके वो सब कुछ करने के लिए वो करता है। अब इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि भाई साहब वो आ, क्या कहता है, वो वहां पे जाके खड़ा हो गया है जहाँ पे सब लोग देख रहे हैं, क्या कहते हैं सूर्य ग्रहण, और उसमें हमें ये देखने को मिलता है कि उसकी बॉडी बहुत ज़्यादा चमक रही है। लेकिन क्या होता है, पीछे Veer उसका खड़ा होता है भाई, और वो इंसानों का खून वून पीता है। तो उसको पता है कि भाई मेरे साथ तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला, वो सब चीज़ें बिल्कुल ठीक रहेगी, कोई प्रॉब्लम प्रॉब्लम नहीं होने वाली होगी। अब ये क्या करता है Veer, अपना मतलब साउंड हियरिंग जो साउंड है और जो हियरिंग की इनके पास जो पावर है बहुत ज़्यादा, तो Veer आराम आराम से पीछे खड़े होकर बोल रहा था कि देखो मैं तुम्हें बचा सकता हूँ, लेकिन उसके बदले मुझे क्या चाहिए, Isha की वो मतलब वो चाहिए मुझे किस, सिंपल सी बात होठों पे। तो वो बोलता है ऐसा कभी भी नहीं होगा, और वो भेड़िए में ट्रांसफॉर्म होने लग जाता है लगातार बुरी तरीके से, सबके सब आंख, सबकी आंखें फटी की फटी रहती कि हो क्या रहा है Armaan को। लेकिन तभी क्या होता है, Veer एकदम से भागते हुए आता है, क्योंकि उसी टाइम जो पीछे पुलिस वाले होते हैं और जो उनकी जो मतलब एक और जो वो है क्या कहते हैं मेयर, वो पता चल जाता है कि भाई ये भेड़िया तो उसको मारो, तो वो पीछे से उसको मारने के लिए आ रहे होते हैं। अब दूसरी साइड हमें ये देखने को मिलता है कि भाई जो मतलब मारने के लिए आते हैं, तो तभी Veer वहां पे आके टाइम को शायद थोड़ा सा पॉज वॉज कर देता है, पता नहीं क्या इन्होंने ये चीज डाली वो मेरे पल्ले नहीं पड़ी, लेकिन वो वहां पे टाइम रोक देता है और सबके कानों में बोलता है कि तुमने जो यहाँ पे देखा वो भूल जाओ भूल जाओ भूल जाओ भूल जाओ। और जब तब तक Armaan का जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो पूरा हो भी जाता है, सब कुछ चीजें ठीक हो जाती हैं और सब कुछ मतलब बढ़िया से निकल जाता है। सिंपल सी बात, ये चीज हमें देखने को मिलती है। लेकिन अब इसी में क्या है, इसी में एक और ट्विस्ट हमें देखने को मिला इस सूर्य ग्रहण वाले सीन से पहले, जहाँ पे Armaan कन्वर्ट हो रहा था भेड़िए में, कि जो हमारे वो हैं क्या कहते हैं वो मेयर और पुलिस वा, जो पुलिस जो चेरी की मम्मी है, पुलिस वहाँ पे जो हेड है, वो क्या करती है, वो एक ऐसी गुफा में जाती हैं जहाँ पे उनके पूर्वजों ने जो भी चीजें भेड़िए के बारे में बनाई लिखी हुई है, जो संभाल के संजो के रखी है, उन सब चीजों को देख के वो लोग पढ़ते समझते कि भाई भेड़िया अगर ऐसे निकलेगा, मतलब जो क्या कहते हैं सूर्य ग्रहण पे, तो वो उसकी बॉडी अलग से चमकेगी। वो सब चीज़ों को देख के तभी वो सूर्य ग्रहण जहाँ पे देख रहे होते हैं सबके सब पूरे उस एरिया के लोग, तो वहां पे पहुंच जाते हैं और वो उसको मारने के लिए भागते। तो ये थी आज की पूरे एपिसोड की कहानी। लेकिन आज के एपिसोड को लेकर ना मैं सच बताऊं तो काफी ज्यादा चीजें ना बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। मैं सीरियसली बताऊं, मैं सोच नहीं रहा था कितनी तेजी से आगे बढ़ेगी चीजें, लेकिन चीजें काफी तेजी से आगे बढ़ रही हैं। इनको थोड़ा सा पॉज लेके आराम आराम से लेके चलते तो ज्यादा मजा आता, लेकिन भाई चीजें इतनी ज्यादा तेजी से दिखाई जा रही है कि कहीं ना कहीं वह इंटरेस्ट तो बढ़ रहा है, लेकिन दूसरी तरफ ये भी लग रहा है कि यार कैरेक्टर्स को प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं मिल रहा। मेयर कौन है, कहाँ से आया, उनका बेटा है कि नहीं है, इन सब चीजों को ignore कर दिया गया। सिंपल सी बात। जो चेरी है उसकी मम्मी को बस एक ही बात बताया कि भाई चेरी उसकी बेटी है, मतलब पुलिस वाली है, वो चीज हमें देखने को मिली बस। तो मतलब कैरेक्टर डेवलपमेंट ना बहुत ही ज्यादा कम हो रहा है। और चेरी हो गई, उसके बाद क्या कहते हैं जो Isha है, Isha का तो कैरेक्टर डेवलपमेंट बहुत अच्छी तरीके से हो गया। चेरी हो गई, उसके बाद जो महक है उसका कैरेक्टर डेवलपमेंट बहुत कम हुआ है, विहान का कैरेक्टर डेवलपमेंट बहुत कम हुआ है, लक्ष्य Isha का एक्स है, ठीक है, और लक्ष्य क्या है, लक्ष्य उसका सारा का भाई भी है, तो इसका भी, इन दोनों का भी कैरेक्टर डेवलपमेंट बहुत ही ज्यादा कम हुआ है। मतलब सच बताऊं तो जो मतलब कैरेक्टर डेवलपमेंट है ना इन लोगों का बहुत ज्यादा कम हुआ है। अगर इनका कैरेक्टर डेवलपमेंट थोड़ा सा ज्यादा होता ना तो ये शो देखने में और भी ज्यादा मजा आता। और यहीं पर ही वैम्पायर डायरीज ने बहुत अच्छा काम किया। बस अब बात यही है कि भाई अब इस कैरेक्टर डेवलपमेंट पे थोड़ा सा ये लोग और फोकस कर ले तो शायद हो सकता है कि चीजें हमें और अच्छी देखने को मिल सकती है। बाकी आपके अकॉर्डिंग आज का एपिसोड आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और इसी तरह Tere Ishq Me Ghayal और बाकी सभी जितने भी टीवी शोज हैं उन सब के रिव्यूज और कहानी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपसे मिस ना हो हमारा कोई भी लेटेस्ट अपडेट।